नमस्कार मित्रों, बिल्कुल जी हाँ, सुपर टेट यानी रिटन एग्ज़ाम 6 जनवरी 2019 टीईटी की परीक्षा। आप डरे हुए, हताश, परेशान और तमाम तमाम ऐसी सोच जो कि आपको 6 जनवरी 2019 की परीक्षा में सफल होने से रोक सकती है। बिल्कुल दोस्तों, इसी डर को, इसी भय को निकालना होगा। एक बात याद रखिए दोस्तों कि डर, आप खुद मनोविज्ञान इसमें पढ़ रहे हैं, आपको आप खुद जानते हैं कि डर, भय ये सब नैसर्गिक प्रक्रियाएँ हैं। नैसर्गिक अर्थात मानवीय गुण है, बिल्कुल, चाहे इसे नकारात्मक कहें या सकारात्मक, लेकिन ये मानवीय प्रवृत्ति है। ये भावनाएँ तो हमारे अंदर आएंगी ही, और भावनाओं का काम उसी समय होता है जब जो भावनाएं, जब जिस तरह की परिस्थिति हो वैसी भावना आती है। ये परिस्थिति बिल्कुल परीक्षा नज़दीक आने की है, तो डर, संशय और तमाम ऐसी भावनाएं आएंगी। हमें दोस्तों इसी डर, भय और संशय को निकालना है। एक बात याद रखें कि अभी भी आपके पास पूरे के पूरे सात दिन बचे हुए हैं दोस्तों। आज शनिवार है और अगले शनिवार तक, यानी रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार, पूरे सात दिन बचे हुए हैं दोस्तों। जितना पढ़ सकते हैं इन सात दिनों में पढ़िए, बगैर सोचे समझे कि आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। एक और बात दोस्तों, अगर आपको कुछ इस बीच में नया पढ़ना हो, लगे कि ये महत्वपूर्ण है, चीज़ें छूटी हुई हैं, अब तक आपने कवर नहीं किया है और आपको ये लगता है कि उसे थोड़े से टॉपिक को पढ़ने से वो चीज़ें कवर हो जाएंगी, तो बेफिक्र होके पढ़िए। अंत समय तक पढ़िए, नया अंत समय तक। यानी अगर आपको महसूस हो कि आप 6 जनवरी को परीक्षा हॉल के एक घंटे पहले तक कोई भी ऐसा नया टॉपिक पढ़ सकते हैं जो आपको याद हो जाए, आपके मस्तिष्क पर बैठ जाए, और ध्यान रखिए दोस्तों वो महत्वपूर्ण हो, इम्पोर्टेंट हो, तो निश्चित रूप से उसे पढ़िए, उसे देखिए, सुनिए, महसूस कीजिए। ये समय बिल्कुल अपनी पढ़ाई को संश्लेषित करने का है दोस्तों। सबसे पहले तो मैं आपको वो भय निकाल दूं, आप अपने सिलेबस को देखिए, निश्चित रूप से आपके हाथों में आपका सिलेबस होगा, नहीं होगा तो अपने सिलेबस को अपने हाथों में ले लीजिए।
दोस्तों, अपने सिलेबस के पहले से लेके आखिरी बिंदु तक देखिए, यानी जहाँ से हिंदी व्याकरण शुरू हुई है वहाँ से लेके जीवन वृत्त तक देखिए, कितना बड़ा सिलेबस, समय कितना आयोग ने दिया, महज एक महीने। आपको क्या लगता है कि आयोग मूर्ख है? बिल्कुल नहीं। हमें उस सभी चीज़ों से फैमिलियर बस होना है, बस फैमिलियर होना है। कुछ टॉपिक बड़े डीप पढ़ने हैं और कुछ में हमें फैमिलियर होना है। दोस्तों, जो टॉपिक डीप पढ़ने हैं वो इसलिए पढ़ने हैं ताकि वहाँ से क्वेश्चन गलत ना हो। आपको बड़े संश्लेषित ढंग से करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स दोस्तों देखिए, करंट अफेयर्स आपके राजनीतिक मुद्दों से संबंधित रहने चाहिए, शिक्षा से संबंधित रहने चाहिए और कुछ एक जो भी नई घटनाएँ हुई हो उनसे संबंधित होनी चाहिए। काफ़ी महत्वपूर्ण है। करंट अफेयर्स के वीडियो लगातार मैं अपने चैनल पे आपको दे रहा हूँ। आज मैं करंट अफेयर्स के वीडियो आप तक नहीं पहुँचाऊँगा, आज मैं आप लोगों से बातें करूँगा। केवल पढ़ना ही सब कुछ नहीं होता, बल्कि एक प्लानिंग भी होनी चाहिए, डर का, डर को दूर करने का तरीका भी होना चाहिए। बस इन्हीं प्लानिंग और डर को दूर करने के तरीकों पे आज मैं विचार कर रहा हूँ। तो करंट अफेयर्स आपने जितना पढ़ा, जहाँ से पढ़ा, पढ़िए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। आपके पास जो भी मैटर समसामयिकी का है पढ़िए। पर दोस्तों ध्यान रखिए, करंट अफेयर्स में मैं यही कहूँगा जो पढ़िए संश्लेषित, यानी उस प्रश्न को, मान लीजिए आपने एक करंट अफेयर्स पढ़ा, मान लीजिए आपने जी ट्वेंटी अगर पढ़ा, चलिए जी ट्वेंटी हटा दीजिए, मान लीजिए आपने पढ़ा कि आरबीआई के नए गवर्नर कौन बनाए गए हैं, ठीक, तो आपके मन में आप अपनी आँखें बंद कीजिए और ये सोचिए कौन बनाए गए हैं बिना देखे, क्योंकि आपने एक बार पहले अगर पढ़ा है तो, तो आपको स्मरण होगा कि शक्तिकांत दास बनाए गए हैं। अब आप सोचिए कि वो किस क्रम के गवर्नर हैं, तो 25वें क्रम के गवर्नर हैं, ये भी आपको पता चलेगा, ट्वेंटी फिफ्थ। उसके बाद से आप सोचिए कि ये इस गवर्नर के पद से पहले किस पद पे थे, काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों ये पॉइंट। तब आपको पता चलेगा कि ये जी ट्वेंटी के शेरपा रह चुके थे, काफ़ी महत्वपूर्ण। तो इस तरीके से आरबीआई के करंट अफेयर्स के गवर्नर जो बने वो मुद्दे समाप्त होते हैं। अब इससे संबंधित जीके आपको देखना होगा, यानी आरबीआई की स्थापना कब हुई, तो 1935 के अधिनियम के तहत हुई। आरबीआई क्या है, तो आरबीआई भारत का केंद्रीय बैंक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक। तो दोस्तों इतनी पाँच बातें तो यहाँ से निकली।
ऐसे ही एक और प्रश्न हम लेते हैं, ज्ञानपीठ पुरस्कार, कि अभी हाल ही में ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? तो आपको जान, आप जानते हैं अमिताभ घोष जी को मिला है। तो आपको ये देखना होगा कि वो क्यों महत्वपूर्ण है, क्यों उन्हें मिला। इन संदर्भों में आपको पता चलेगा कि उन्हें उनकी अंग्रेजी साहित्य के लिए ये पुरस्कार मिला है। बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि पिछली बार का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला वो कृष्णा सोबती को मिला था हिंदी साहित्य के लिए। कृष्णा सोबती को ये पुरस्कार तिरपनवा क्रम का पुरस्कार था, जबकि इस बार घोष जी को ये पुरस्कार मिला चौवनवा क्रम का पुरस्कार। यानी इस बार ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्रम का था? तो फिफ्टी फोर्थ। फिर आपको ये देखना होगा कि ज्ञानपीठ पुरस्कार कब से दिया जा रहा है, तो 1965 से दिया जा रहा है। फिर आपको ये देखना होगा कि सबसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला, तो शंकर कुरूप जी को मिला। तो इस तरीके से ये ज्ञानपीठ पुरस्कार का टॉपिक समाप्त हुआ। तो दोस्तों मेरी राय में बस यही है कि जो टॉपिक उठाइए उसके बारे में दो तीन बातें पढ़िए। जैसे इस समय आपको क्या-क्या विशेष रूप से पढ़ना चाहिए, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, बहुत ध्यान से, क्योंकि मैं इसका कोई भी पीडीएफ आपके सामने नहीं ला रहा। बहुत ध्यान से सुनिए। इस समय आप नोट करते हुए जाइए, संभव हो तो नोट कीजिए और उसे पढ़िए। इस समय आपको अम्ल, क्षार और लवण एक बार देखना चाहिए, केवल वहाँ के फैक्ट देखिए, बहुत ज़्यादा नहीं, केवल फैक्ट। अगर आपके पास कोई अच्छा नोट्स हो उसे प्रीफर कीजिए। अगर आपके पास कोई अच्छा नोट्स नहीं हो, कोई भी अच्छा नोट्स आपको लगता है, तो किसी भी वनडे टाइप के एग्जाम से केवल वहाँ के वनडे टाइप के क्वेश्चन पढ़िए बस। इसके बाद से आपको जीवों को की दुनिया के अंतर्गत थोड़े बहुत जीव वगैरह के बारे में देख लेना चाहिए, जैसे बैक्टीरिया वगैरह, उनसे होने वाले रोग वगैरह। इसके अलावा वायरस भी देख लीजिए, यानी जीवाणु देख लीजिए, वायरस देख लीजिए, उनसे होने वाले रोग वगैरह देख लीजिए, काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। फिर मानव तंत्र के अंतर्गत तंत्रिका तंत्र देख लीजिए, डीएनए वगैरह किसकी खोज किसने की, डीएनए के हेलिकल मॉडल की खोज किसने की, तो ये दो तीन पॉइंट यहाँ से देखिए। विज्ञान के इतने पॉइंट अगर आप टच करते हैं तो आपके पाँच से छः नंबर तो मिल ही जाएंगे, निश्चित रूप से मिल जाएंगे। इसके अलावा दैनिक जीवन यानी मात्रक वगैरह पे एक निगाह बना लीजिए, इकाइयों पे एक निगाह बना लीजिए, तो इससे एक क्वेश्चन बढ़ जाएंगे, सात क्वेश्चन आपके होंगे। अगर दोस्तों इतना भी इस समय पढ़ते हैं, पहले इतना पढ़िए, हमारे अन्य वीडियो भी आएंगे इतना विज्ञान से। इसके बाद दोस्तों गणित के क्वेश्चन, जिनको गणित आती है वो जितनी प्रैक्टिस कर सकते हैं कीजिए, जिनको नहीं आती है वो प्रैक्टिस कीजिए, लगातार प्रैक्टिस करते रहिए।
कोई भी पुस्तक खरीदे हो, उन पुस्तकों से सारगर्भित होकर चैप्टर चूज कीजिए, दो चार चैप्टर कि कौन से चैप्टर आपको आ सकते हैं या आते हैं, या कौन से चैप्टर आप इजीली कर सकते हैं, उन्हीं को बनाइए, अनावश्यक उलझन में न रहिए। गणित के बाद मैं अगर बात करूं हिंदी की, संस्कृत की और अंग्रेजी की। हिंदी आपका अपना विषय है, हिंदी में खूब अच्छे से जितना अधिक से अधिक पढ़ सकते हैं कीजिए। संस्कृत अभी इस समय हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी में आप अपवादों को देखिए, जो अपवाद हैं वो हमारे लिए महत्वपूर्ण। प्रश्न के अपवादों को देखिए और वहाँ से, जैसे पिछली बार पूछा सुखार्थ, तो सुखार्थ एक संस्कृत शब्द, अगर सुखार्थ पूछता तो ये हिंदी था, तो सुखार्थ में तो दीर्घ संधि होती, लेकिन सुखार्थ यानी संस्कृत में वृद्धि संधि हो जाएगी। ऐसे कर्मधारय और बहुव्रीहि समास को देखिए कि जहाँ भी ये दोनों ऑप्शन आते हैं वहाँ बहुव्रीहि समास कर्मधारय समास पे हावी हो जाता है, तो इसके मेथड को देखिए एक बार। तो ऐसे आपको अपवादों पे विशेष ध्यान, ऐसे ही अंग्रेजी में भी अपवादों पे विशेष ध्यान दीजिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बनाइए, यानी पिछली बार जो संभवतः 27 मई 2018 को रिटन एग्जाम हुआ और जो अभी 18 नवंबर को रिटन एग्जाम हुआ, दोनों पेपर यानी उच्च वाला भी और प्राइमरी वाला भी, दोनों पेपर एक बार बना डालिए, दो तीन बार देखिए, निश्चित रूप से आपके 4 से 5 नंबर तो बढ़ जाएंगे। इसके बाद दोस्तों मनोविज्ञान, बाल मनोविज्ञान वगैरह के लिए मैं शिक्षण कौशल के लिए बताना चाहूँगा कि दोस्तों यहाँ से जो फैक्ट वाले क्वेश्चन हैं, कौन सा स्टेटमेंट किसने दिया, निश्चित रूप से अब तक आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो दो चार पांच लोगों के बारे में पढ़िए, किसी भी पुस्तक से पढ़िए। इसके बाद से बाकी अन्य जो क्वेश्चन आते हैं वो तो आपको एग्जामिनेशन हॉल में सोचकर, बैठकर, समझकर अपनी तार्किकता के आधार पे ही करना होगा। तो अपनी तार्किकता बढ़ाने के लिए प्रैक्टिस सेट कीजिए या किसी भी अच्छी संस्थान की टेस्ट सीरीज इस समय ज्वाइन कीजिए और उसे करते रहिए। हम अपने स्टूडेंट्स के लिए क्लास में टेस्ट सीरीज मंडे से लेके आ रहे हैं, सोमवार से शुक्रवार तक। छोटी सी सूचना है, सोमवार से शुक्रवार तक 5 टेस्ट सीरीज हम आयोजित करेंगे। दोस्तों संभव नहीं है कि मैं यूट्यूब पे वो टेस्ट सीरीज डिस्कस कर पाऊँ, काफ़ी मेहनत लगती है और हमारे जो ऑफलाइन स्टूडेंट होते हैं उनके लिए हमें पूरा ध्यान देना होता है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि हम लोग ऑनलाइन पढ़ाई नहीं कराते, ऐसा नहीं है, मैं आपकी मदद करता हूं। कुछ एक अगर अच्छी बातें मिल जाए, जो कुछ पोर्शन आपको मिल जाए जो आपके लिए बेनिफिशियल हो, तो हमारे लिए खुशी की बात होगी। ठीक है दोस्तों, इसके बाद जीवन वृत्ति वगैरह, ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन हॉल में खुद माइंड यूज करना होगा। यहाँ से फैक्चुअल क्वेश्चंस आप किसी भी पुस्तक से देख लीजिए। कंप्यूटर जितना अधिक से अधिक कर सकते हैं कीजिए क्वेश्चन के रूप में, क्वेश्चन के रूप में जिस भी पुस्त-, जो भी पुस्तक आपके पास है उसमें कंप्यूटर के केवल क्वेश्चन देखिए, सूचना प्रौद्योगिकी के क्वेश्चन देखिए। इस तरीके से रीजनिंग की अगर मैं बात करूँ तो रीजनिंग में जो आपको अच्छी तरीके से आती है उसके क्वेश्चंस बना डालिए, जो आपको नहीं आती है अच्छे तरीके से उसके बस प्रश्न पे ध्यान दीजिए। अगर दो तीन प्रश्न समझ पाए ठीक है, अदरवाइज छोड़ दीजिए। एग्जामिनेशन हॉल में आप देखिए कि क्या कर पाते हैं। तो ये तो मैंने सुपर टेट की पूरी एक सीरीज बताई। करंट अफेयर्स पे विशेष ध्यान दीजिए, विगत दस महीने के करंट अफेयर्स पढ़िए, यानी आप जनवरी से पढ़िए तो बेहतर होगा, लेकिन जनवरी फरवरी के थोड़े-थोड़े, उसके पहले के भी एक दो करंट अफेयर्स आ सकते हैं, जैसे राष्ट्रीय मुनाफाखोरी प्राधिकरण आ सकता है, पंद्रहवां वित्त आयोग आ सकता है, उच्च पोषण एजेंसी आ सकती है, तो ऐसे कुछ कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं। मानुषी छिल्लर अभी भी प्रासंगिक हैं, तो ऐसे कुछ कुछ जो पुराने क्वेश्चंस हैं उनको देख लीजिए। और मुझे लगता है कि लेटेस्ट यानी कब तक आपको पढ़ना चाहिए, तो मुझे लगता है कि पंद्रह सोलह दिसंबर तक के करंट अफेयर्स को देख लीजिए, ठीक, यानी पंद्रह सोलह दिसंबर तक के करंट अफेयर्स पर निगाह डाल लीजिए, पर्याप्त रहेगा। तो दोस्तों जीके की बात मैं करूँ तो बस जो सब्जेक्ट होते हैं वही जीके। आपको इस समय जीके का कहीं से भी मैटर मिले उसको देखिए, बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इतिहास में अनावश्यक समय नहीं देना है, वन डे टाइप के क्वेश्चंस पर डालिए, जहाँ से मिले कोई जो आपके टेस्ट सीरीज है उन्हीं से पढ़िए। संस्थागत टेस्ट सीरीज जो मार्केट से उपलब्ध, पर ध्यान रखिए दोस्तों, टेस्ट सीरीज मार्केट वाली में थोड़ी गलतियां हैं, उन गलतियों को आपको खुद पहचानना होगा। किताबें खराब नहीं होती, जल्दबाजी में आंसर गलत छप जाते हैं, तो उनको आप पहचानिए, अगर पहचान सकते हैं तो उसे उन्हें खुद से सही कीजिए। तो दोस्तों ये मैंने एक पूरी की पूरी आपके सामने सिनारियो रखा, मुझे उम्मीद है आप इससे लाभान्वित हुए होंगे। तो डर को उखाड़ बाहर फेंकिए, बस पढ़िए पढ़िए पढ़िए, कोई डर नहीं, जो होगा सो देखा जाएगा। छः जनवरी को बस पढ़ाई कीजिए। दोस्तों ऐसे मोटिवेशन, मोटिवेशनल वीडियो के साथ मैं बहुत जल्द आपके साथ फिर आऊँगा। कल हो सकता है सुबह या शाम तक मैं एक करंट अफेयर्स का वीडियो फिर आप लोगों तक पहुंचाऊं। तो ठीक है दोस्तों, शुभकामनाओं सहित अपना ध्यान रखिए। नमस्कार।